सो next relation relation between delta and delta it means ultra… सीधा delta and ultra delta to show that सीधा delta, ultra delta equal, ultra delta, scous delta minus, ultra delta ओलेंगे यह के यह कज़ना है पहले हमने इन दॉनों term को लिया delta, ultra delta, fx यह आपका भार आ जाना है यहां पर वेकवर्ड का यूज किया वेकवर्ड Fx वेकवर्ड Fx में आपका फॉर्मॉला होता है Fx-Fx-H जो हमने इसको ओपिन कर दिया देन डेल्टा का हम फॉर्वर्ड का जो डेल्टा है उसका हम हमें डेल्टा करेंगे तो इट विल्टा Fx-Delta Fx-H अब यहां पर देखें समझने की चीज़ क्या है अब आपको यहां पर-फॉर्मॉला यूज करना है डेल्टा Fx- यहां पर मैंने यूज किया फॉर्वर्ड windy डिफेशन का फॉर्मॉला दो वो हमारा क्या होता है forward difference को formula हमारा रहता है f x plus h minus f x right हमारा formula होता है delta f x equal f x plus h minus f x लिग देते हैं यहाँ पर confusion create ना हो तो अब देखिए आप यहाँ पर पहले next value then minus function रहता है अब यहाँ पर हम same क्या करेंगे इसमें इसकी जो x minus h की जो next value हो हमको क्या मिलेगी f x मिलेगी then minus function of x जो के माला same है पर आजाएगा की कैए आप इसको ऐसे compare करना है अब देखिए अब जो यह value बन गी वो किसकी बन गी delta f x की just because ultra delta f x का value मारा होता है f x minus f x minus h यही तो रहता है आप उपर से भी देख सकते हैं यहां से formula हमारा बन गया किसका ultra delta f x का यहां से हम क्या करेंगे इसको function को common ले लेंगे so it will be delta minus ultra delta अब जैसे कि हमने इसको इन दोनों के through यहां पर इसको approach किया same आप क्या कर सकते हैं आप यहां पर ultra delta and सीधर delta लेगा कि इसको find कर सकते हैं कैसा करेंगे और समरी क्या करना है यहां पर इसको use करना है then delta f x करना है आपको और आपको इन दोनों की value पता है उसके तो इसको बस approach कर देंगे हमाई easily a term मिल जाएगा ओके